Hello students, चलिए start करते हैं, chapter number 13, limits and derivative, इसका introduction part हम इस वीडियो में cover करेंगे, जिस बच्चे को ये introduction, इसका concept अच्छे से समझ में आ जाएगा, पूरा का पूरा chapter बिलकूल easily आपके mind के अंदर set हो जाएगा, कि हमें exactly करना क्या है chapter के अंदर, तो चलिए देखते हैं कैसे करेंगे इसक सबसे पहले जो हमारा जो chapter का नाम है, वो limits and derivative, इसके अंदर first term जो है, वो क्या है, limits, limits का exact meaning होता क्या है, अब जैसे मान लीजिए, आप और आपके friends के बीच में क्या हो जाए, कोई जगड़ा हो जाए, या फिर किसी और के साथ हो जाए, तो आप by chance उसको क्या कहते हो, कि boundary, मतलब उससे उसको cross नहीं करना है, same meaning इस chapter के अंदर है, मान लीजिए हमारा कोई भी function है, fx, इसकी क्या होगी, कोई न कोई boundary होगी, जहां तक ये value क्या करेगा, define करेगा, उससे बाहर इसका कोई भी महतव नहीं है, कोई भी इस function की value नहीं है, तो वो कहलाती है, इसकी limit, अ कई जगे तो LIM करके लिखा मिल जाता है, कई जगे आपको LT लिखा मिल जाएगा, साथ में यहां पर आपको ये जो boundary होती है न वो defined होती है, इस तरिके से, limit x tends to 2, या फिर x tends to 0, या फिर इस तरिके से हो सकती है, limit x tends to infinity भी हो सकती है, या फिर limit x tends to 10 भी हो सकता है, कुछ भी, मतलब ये उसकी boundary को define किया गया समझ में आ गया ये नई term थी आपके लिए ये मतलब आपको clear हो गया होगा जैसे limit x tends to 2 है तो इस function की value जो है यहां तक 2 तक ही defined है उससे बाहर ये function define नहीं होगा clear यहां तक कोई दिक्कत नहीं है अब आते है main objective के उपर मान लीजिए आपको कोई function दे रखा है fx equal to इस तरीके से x tends to 2 और function दे रखा है हमें x square इसकी value हमने find out करनी है तो यहां पर क्या करना है simple सा काम है x की value को 2 को put कर दो यहां पर तो यहां पर क्या हो जाएगा f of 2 is equal to x के जगे अब 2 put करेंगे तो 2 का square 2 का square कितना हो गया हमारा 4 तो इस function का solution क्या आगया हमारा 4 बिलकुल simple था अब नई बात यहां पर क्या सीखने की है वो देखो अगर मान लीजिए आपको function दे रखा है इस तरीके से fx equal to limit x tends to 3 और function है हमारा x square minus 9 upon में x minus 3 ऐसे function दे रखा है आप भाग के क्या करोगे इस x की value को 3 को यहां put कर दोगे सर बड़ा simple है एक minute में कर देंगे देखो भई put करके यहां पर इसको put करते हैं 3 को 3 का square क्या हो जाएगा 9 यहां पर क्या है minus 9 upon में यहां पर 3 put किया तो 3 minus 3 value क्या आ गई 9 minus 9 0 3 minus 3 0 और 0 by 0 मतलब 0 अंसर आ गया नहीं गलत हो जाएगा आपको द्यान क्या रखना है limit वाले question में अगर हमारे function की form 0 by 0 आती है तो आपको कुछ न कुछ करना पड़ेगा कुछ न कुछ क्या करना है जो भी हमें function दे रखा है उसके अंदर modification करनी पड़ेगी उसको simplify करना पड़ेगा उसकी 0 by 0 form को खतम करना पड़ेगा बस यह चीज है हमारे limit के अंदर और कुछ भी नहीं है कैसे खतम करते हैं वो देखते हैं अब देखो यहां पर limit x tends to 3 दे रखा है अब यहां पर x square minus 9 है क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ x square minus 3 का square upon में x minus 3 कोई दिक्कत नहीं है अब यहां पर इसको देखो x square minus 3 का square a square minus b square लग सकता है या नहीं तो यही लगा देना है क्या हो जाएगा x-3 और x plus 3 अब उन में x-3 x-3 से x-3 cancel तो जो हमारा function था वो क्या बच गया हमारा limit x tends to 3 x plus 3 अब x की value 3 foot करके देखो यहाँ पे x की जंग है 3 put करेंगे तो हमारे value क्या आ जाएगा 3 plus 3 मतलब 6 आ गया अब 0 by 0 of home खतम हो चुकी हमारी तो यह क्या हो जाएगा हमारा solution समझ में आया concept limit के अंदर करना क्या है अब कुछ एक दो question देखते हैं फिर देखते हैं क्या करना होता है चलिए देखते हैं next question अब मान लीजिए आपके पास question इस तरीके से दे रखा है limit जो है x tends to 1 है मतलब x की value 1 तक जा सकती है और function जो दे रखा है वो इस तरीके से दे रखा है x square plus 2 upon me x plus 11 सबसे पहला काम क्या करना है क्या यह हमारा function 0 by 0 form में तो नहीं है चलो देखते हैं x equal to 1 put करके देखो 1 का square किया 1 1 plus 2 कितना हो गया 3 निचे भी नहीं आएगा हमारा 0 तो यह 0 by 0 की form में नहीं है तो करना क्या है ऐसे question में simply apply limit की value को इसके अंदर put कर देना है और जो भी answer आए वो क्या हो जाएगा हमारा इसका solution तो x equal to 1 put कर दो क्या जाएगा यहाँ पे 1 का square 1 plus 2 upon me 1 plus 11 क्या आगया 1 plus 2 कितना हो गया हमारा 3 अब उन में 11 plus 1 कितना हो गया हमारा 12 तो 3 बंजा 3 3 4 जा 12 तो 1 by 4 क्या हो गया हमारा इसका solution simple था समझ में आगया अब आता है कुछ twist वाला question मान लीजिए आपके पास कोई function दे रखा है ऐसे limit x tends to 2 यह example भी दे रखे हैं हमें और यहां पे जो function दे रखा है वो है x cube minus 4x square plus 4x divided by x square minus 4 ऐसे question दे दिया और इसका solution आपको पूछ लिया कि इसका solution क्या होगा अब यहां पे ध्यान से देखो अब देखो उसके अंदर तो हमने directly put कर के देख लिया था यहां पे 2 put करके देखो 2 का cube करेंगे तो क्या हो गया 8 minus 2 का square 4 4 4 जा क्या हो गया 16 यहां पे 2 4 जा 8 clear denominator में देख लिते हैं 2 का square क्या 4 minus 4 8 plus 8 16 16 minus 16 क्या हो गया 0 अब उन में 4 minus 4 0 आ गई ना भई 0 by 0 form तो इसमें तो हम directly इसको simplify नहीं कर सकते तो इसमें क्या करना पड़ेगा अब इसके अंदर कुछ न कुछ थोड़ी सी modification करेंगे हम जो भी हमें question given है तो चलिए देखते हैं कैसी modification यहां पे possible हो सकती और कैसे करेंगे हम तो यहां पे देखो हमारा जो function दे रखा है x cube minus 4 x square plus 4 x उपर से देखो कोई चीज common आ रही है x इसमें भी है इसमें भी है इसमें भी है तो x को तो हम फटाक से common ले सकते हैं तो limit को अपनी साथ लेके चलना है limit x tends to 2 into यहां पे क्या आ गया हमारा x common अंदर क्या बज़ गया x square minus 4 x plus 4 denominator में क्या आ गया x square minus 4 क्योंकि यहां से तो कुछ common आई नहीं रहा इस 4 को क्या लिख सकता हूँ मैं 2 का square करके लिख सकता हूँ यह लिख दिया मैंने ठीक है अब देखो next क्या बनता है हमारा limit x tends to 2 into यहां पे क्या है x into यह देखो किसका formula बन गया हमारा यह जो formula बन गया x minus 2 का whole square बन गया देखो x का square करेंगे x square 2 का square 4 और 2x होता है minus का तो minus 2 2 जा 4x x minus 2 का whole square बन गया निच्चे क्या बना x square minus 2 का whole square a square minus b square लगाएंगे तो क्या बन गया x minus 2 और x plus 2 यह simplification हो गई x square से यह वाली term cancel out हो गई तो हमारा जो function आया निकल के वो क्या आ गया limit x tends to 2 into x into x minus 2 अब उन में क्या आ गया x plus 2 क्या आपको इसके अंदर कोई और modification नजर आ रही है कि हो सकती है नहीं और कुछ नजर नहीं आ आ रहा अब x की value 2 put करके देख लो तो 2 put करेंगे यहां पे तो 2 into 2 minus 2 अब उन में 2 plus 2 क्या आ गया 2 minus 2 0 0 की 2 से multiply 0 अब उन में 2 2 जा 4 तो 0 by 4 आ गया था इसकी answer क्या आ गया हमारा 0 अब देखो ध्यान से मैंने कहा था 0 by 0 form नहीं होनी चाहिए 0 by 4 4 by 0 2 by 0 ऐसे हो सकती है बट 0 by 0 हमारी form नहीं होनी चाहिए बस यह चीज आपको ध्यान रखनी है समझ में आया limit के question किस तरीके से खरने है clear हो गया होगा concept limit होती क्या चीज है अब यहाँ पे कुछ limit से related कुछ identity कुछ term को हम देख लेते हैं अब यहाँ पे कुछ identities की बात कर लेते हैं trigonometric functions की अब देखो सबसे पहली identity आती है हमारी limit अगर x tends to 0 हो अब इस x tends to 0 का मतलब क्या होता है x approaches to 0 या फिर x की value है 0 तक हो सकती है तो यहाँ पे अगर ऐसे दे रखा हो sin x by x यह form मिल जाए आपको तो इसका directly जो solution होता है वो किसके equal होता है 1 के equal अब देखो यहाँ पे x tends to 0 पुट करके देखते हैं sin 0 by 0 मतलब 0 by 0 form आएगी बट इसको जैसे ही हम simplify करते हैं तो उसका solution जो आता है 1 आता है तो हमेशा कहीं भी आपको sin x by x मिल जाए और limit जो है जो भी यह angle है वो tends to 0 हो तो उसका solution क्या होगा 1 similarly होता है हमारा limit x tends to 0 10 x by x मिल जाए तब 20 का solution क्या होगा 1 दूसरा जो होता है function limit x tends to अगर 0 है और ऐसी form मिल जाए 1 minus cos x by cos x तो इसका solution जो होगा वो कहा तक होगा मारा 0 होगा clear कोई लिक्कत नहीं है यह identity आपको याद रखनी है sin x by x मिल जाए तो उसका solution 1 होगा 10 x by x हो तो उसका solution 1 होगा 1 minus cos x by x हो तो उसका solution 0 होगा एक और identity है limit x tends to a और हो अमारे पास x की power n minus a की power n अप उन में x minus a तो इसका solution होता है n a की power n minus 1 यह 4 identity है जो mainly हमारी use होने वाली है limit में यह तो था limit तक का introduction अब बात करते हैं जो हमारी 13.2 है derivative वाली उसका introduction हम यहाँ पे briefly देखेंगे बिल्कुल simple है class 12 में भी आपका use होगा तो derivative के बारे में आप भी हम देखते हैं अब जो derivative term है मारी यहाँ पे उसको हम दूसरा नाम जो है differentiation से भी इसको call करते हैं derivative को differentiation भी बोला जा सकता है और exact meaning होता क्या है हमारा इसका slope of tangent slope of tangent जो होती है उसको हम derivative या differentiation कहते हैं अब देखो मान लीजिए हमारे पास कोई भी curve है इसके उपर point को touch करती हुई कोई line है तो यह क्या कहलाती है हमारी tangent क्या होती है यह tangent इसके points दे रखे मान लीजिए यह points है x1, y1 यह points है हमारे x2, y2 अगर मैं इस line की slope की बात करूँ तो आपने straight line chapter के अंदर पड़ा था m is equal to क्या होता है y2 minus y1 upon में x2 minus x1 slope ऐसे ही तो निकलती है m is equal to y2 minus y1 upon में x2 minus x1 तो यहां derivative का इस slope से क्या relation है ध्याम से देखो जो यह y2 minus y1 है इसका मतलब क्या है y2 में से y1 की value को subtract किया गया है कोई value आएगी subtract करके उसको हम represent करते हैं dy से upon में x2 minus x1 है इन दोनों को subtract किया गया है इसको represent करेंगे हम dx से जो यह dy by dx आया है इसका मतलब समझो अब है क्या चीज यह जो dy by dx है इसका मतलब होता क्या है change in value of y upon में change in value of x class 10th में भी पढ़ा होगा आपने 9th में भी 8th में भी science के अंदर ठीक है delta x by ds by dt इस तरीके से पढ़ा होगा distance upon में time किसके इकवल होता है मारा acceleration के पढ़ा है ना या फिर dv by dt वो किसके इकवल होता है मारा sorry यह ds by dt होता है velocity के और dv by dt होता है हमारा acceleration के ऐसे होता है clear तो यही term है हमारे पास dy by dx change in value of y upon में change in value of x इसी को हम कहते है derivative differentiation या फिर इसको कैसे लिखा जा सकता है कई जगे delta x by delta sorry delta x by delta t तो मैंने यह form बता दी आपको या फिर इसको कैसे लिख सकते हम delta y by delta x जो यह dv by dx था उसको delta y by delta x भी लिख सकते है और क्या हो सकता है y dash का मतलब है derivative of y with respect to x कि हम y का derivative differentiation कर रहे हैं किसके respect में x के respect में तो exact जो meaning हो गया dy by dx का वो क्या हो जाएगा derivative of y with respect to x अब घबराना मत यह चीज है क्या सर मुझे तो कुछ समझ में नहीं आया ऐसा मत सुचो अब ही मैं आपको clearly समझा दूँगा इनका मतलब क्या होता है next place पे देखते है अब जो था dy by dx इसको थो हमने लिख दिया y dash इसका मतलब y का derivative हो रहा है अगर मान लिया इस तरिक्ये से होता du by dv इसका मतलब derivative of u with respect to v इसको लिख देते हम u dash कोई ओर टम होती मान लिजिए dz by dt होता मतलब derivative of z with respect to t इसको लिख देते हम z dash अब यह with respect to का मतलब क्या है वो समझ लो मान लिजिए आपके पास कोई भी function दे रखा y is equal to x square plus 2x y is equal to x square plus 2x y क्या है एक तरिक्ये की function है हमारा और जो इसकी value दे रखी है x की form में दे रखी है तो इसका जो derivative होगा ना इसके respect में होगा dy by dx या फिर ऐसे दे रखा होता हमारा मान लिए z is equal to दे रखा है t square plus में 2t plus में t cube ऐसे कोई function है तो इसका मतलब z का derivative किसके respect में होगा t के respect में तो ये क्या होगा dz by dt ये बहुत लंबा concept हो जाएगा जो class 12 में आने वाला है छोटा सा derivative मैं अभी यहाँ पर समझा देता हूँ आपको देखो अगर मान लीजिए आपको x square का derivative करना है या फिर x की power n का derivative करना है x की power n मतलब कोई भी term हो सकती है n की value और वो करना है आपको मान लीजिया ये दे रखा है y is equal to x की power n इसका derivative करना है तो कैसे होगा dy by dx x के respect में होगा इसका formula होता है simple सा n power को अगे लेके आओ x की power n माइनस 1 जो power हो उसमें से एक subtract कर दो अब जैसे मान लीजिया y is equal to आपको x square दे रखा है इसका derivative निकालना है तो y का derivative क्या हो जाएगा dy by dx is equal to power को अगे लेके आए 2 x की power 2 में से एक 1 गया तो हमारा क्या हो गया 1 तो क्या आगया dy by dx कितना आगया 2 x देखो नई term है derivative differentiation थोड़ा सा time तो लगेगा समझने में गबराव मत समझ में आ जाएगा कोई और function देखते हैं जैसे z is equal to दे रखा है हमारा t cube प्लस में t square प्लस में 2 t इसका differentiation करना है z का with respect to t तो यहां पर क्या हो जाएगा dz by dt is equal to power आगया आएगी 3 आगया आगया t की power एक power कम कर दो 3 t square इसका derivative यह हो गया t square का derivative कैसे करेंगे square है power आगया आगी 2 t की power एक कम कर दो 1 हो गया प्लस में 2 as t t की power क्या है यहां पे 1 1 आगया है तो 2 बंजा 2 और t की power क्या हो जाएगी 1 माइनस 1 करेंगे तो t की power 0 मतलब क्या बन गया यह 3 t square प्लस 2 t और प्लस में 2 क्योंकि किसी की power भी 0 हो वो क्या होता है 1 तो 2 बंजा 1 यह आगया हमारा different situation समझ में आया अब यह with respect to का मतलब भी आपको exactly समझ में आ जाएगा ध्यान से देखो अब देखो एक और चीज़ दे रखिए मान लीजिए y is equal to दे रखा है आपको x की power 4 प्लस में 2x और प्लस में दे रखा है आपको y यहां पे y नहीं और कुछ लेते हैं मान लीजिए y की जंगे आपको दे रखा है z दे रखा है ठीक है x की power 4 प्लस 2x प्लस z और यहां पे क्या करना है differentiation of y with respect to x देखना है हमे अब आपको होगे sir x वाली term आती थी यहां पे तो z भी आ गया अब देखो with respect to का मतलब समझ में आएगा आपको यहां पे क्या करना है dy by dx with respect to x निकालना है तो y का derivative with respect to x ऐसे होगा is equal to पहले x की power 4 का करो तो क्या हो जाएगा 4 आगे x की power 1 power कम हो जाएगी x cube हो गया यहां पे 2x का क्या हो जाएगा हमारा 2 अभी अभी पताया था 1 आगे आएगा 1 में से 1 गया तो हमारा x की power 0 बचेगा x की power 0 मतलब 1 प्लस में अब यहां पे z का क्या होगा z क्या है हमारा एक तरीके से constant क्या है यह constant term क्या है constant क्योंकि हम तो with respect to x कर रहे है यह तो x की term नहीं है तो z का derivative क्या हो जाएगा हमारा 0 तो with respect to x का मतलब जिसके भी respect में कर रहे हैं वो तो variable मनने जाते हैं और another जो होते हैं हमारे वो क्या होते हैं constant और constant term का derivative होता है हमारा 0 यह चीज़ आपको ध्यान रखनी है समझ में आई अब बात कुछ अब देखो एक और चोटा सा example लेते हैं थोड़ा सा time लग रहा है बट समझ में आ जाएगी class 12 में भी बहुत ज़्यादा help होगी confuse नहीं होगे फिर आप अब मान लीजिए आपको term दे दी आपको y is equal to x की power 9 plus में 2x की power 4 plus में zx की power 2 और plus में दे दिया आपको यहाँ पे t अब देखो यहाँ पे variable कौन सी है और constant term कौन सी है इसमें भी x है इसमें भी x है हमें इससे मतलब नहीं है x की term तो इसके साथ attach है ना तो यह सारी variable है इनके derivative हो जाएंगे t का derivative क्या हो जाएगा 0 कैसे dy by dx is equal to इसका derivative 9 आगे x की power 8 हो जाएगा plus में 4 to 8 x की power 1 कम कर दो 3 plus में 2 आगे आदेगा 2 z x power 1 कम कर दी plus में t का derivative क्या हो जाएगा 0 this is the differentiation समझ में आई बात अगर मान लीजिए इसी term का derivative with respect to आपको t के लिए बोल देता कि इसका derivative with respect to t करो means dy by dt निकालो क्या बोल देता dy by dt इसका मतलब t वाली तो variable है ये बाकी सारी term क्या है constant इसका भी 0 इसका भी 0 इसका भी 0 t का derivative क्या हो जाएगा 1 कैसे हुआ 1 t की power क्या है यहां पे 1 है 1 को आगे लेके है 1 into t की power 1 minus 1 ऐसे ही तो derivative होगा यही तो formula होता है n x की power n minus 1 तो power को आगे लेके है into में power क्या कर दिया एक subtract तो 1 into t की power 0 मतलब क्या हो गया 1 तो 1 into 1 क्या आगया 1 समझ में आया आप बात clearly समझ में आगया जिसके respect में करते हैं वो पूरा का पूरा function variable होता है another जो term होती है उसके अंदर वो क्या होती है constant और constant term का derivative होता है 0 यह चीज अब आपको clear हो गई होगी कोई भी दिक्कत नहीं है ठीक है अब यहाँ पर आता है कुछ से simple से trigonometric function का differentiation होता क्या है वो देखते हैं अब जितना भी यह derivative का समझाया है मैंने उसका 30% तो आपके mind के अंदर set हो गया होगा न वही sufficient है बाकि questions करेंगे सारा का सारा hundred percent आपके mind के अंदर set कर दूँ है बेफिकर रही है अब देखो यहाँ पर क्या होता है अगर मान लीजिए हमें sine x का differentiation देखना हो d by dx of sine x ऐसे हो तो sine x का differentiation direct होता है हमारा cose x cose x की अगर differentiation की बात करूँ तो वो होता हमारा minus का sine x d by dx cose x का होता है minus sine x अब बात करते हैं 10x और cortex की तो d by dx of 10x यह किसके equal होता हमारा secant square x के यह formula याद करने हैं आपको d by dx of अगर मान लीजिए आपके पास आजए कोट x तो उसका होता है minus का cosecant square x हो गई चार formula नेक्स बात करते हैं d by dx of secant x उसका क्या होगा secant x into 10x last जो बच गया हमारा d by dx of cosecant x इसका derivative होता है minus का cosecant x और कोट x यह 6 formula हैं यह आपको याद रखने हैं class 11th के अंदर इनी का utilization है mainly बाकी जो formula है और भी अधर derivative आएंगे वो class 12th के अंदर आएंगे easily आपको समझ में आ जाएंगे main 6 formula यह थे अब यहाँ पर बात आती है अगर मान लीजिए इस तरीके से दे रखाऊ d by dx into में मान लीजिए एक function है fx और plus में है gx कोई अधर अधर function दे रखे हैं और यहाँ पर एक मान लीजिए क्या है minus एक बार मान लीजिए fx plus gx दे रखा है एक बार fx minus gx दे रखा है तो इनके differentiation को कैसे लिख सकते हैं हम अलग अलग करके d by dx of fx plus वाला हो तो plus का sign d by dx of gx ऐसे करके लिख सकते हैं सेपरेट करके minus term हो तो 7 में minus करके लिख दो समझे भी आगी बात अब बात आती है d by dx of अगर मान लीजिए दो function multiply में लिख रखे हो यह first function multiply में second function ऐसे दे रखा हो तो क्या करेंगे इसमें क्या होता है first function को रखो agitives मतलब जो भी है उसको agitives रख लो differentiation करेंगे हम किसका second वाले function का plus का sign फिर second वाले को रखो agitives differentiation कर देंगे हम किसका first वाले function का समझ में आई बात first function को agitives रखा differentiation second वाले का plus में second को edge रखा differentiation of first वाले का clear last जो बसता है इसका formula वो है d by dx of first function divided by second function divide में अगर हो तो कैसे लिखेंगे इसका होता है second function का square और यहाँ पर क्या आता है second function as it is derivative of first function minus में first function as it is derivative of second function समझ में आई बात कुछ formula समझ में आया अगर ऐसे दे रखाओ u by v या फिर एक numerator में एक denominator में function दे रखाओ first function उपर second function नीचे तो कैसे होगा second function का square हो जाएगा denominator में second वाले को edge इस रखो जो भी दे रखा है first वाले का derivative माइनस में first as it is second वाले का derivative इनके एक एक example समझा देता हूँ आपको clear हो जाएगा चलिए देखते हैं अब यह जो formula लिखे देना मैंने कई जगे यू into v करके भी मिल सकते हैं आपको जैसे first into second लिखा था मैंने तो ऐसे भी आपको मिल सकते हैं कई teacher ऐसे भी बताते हैं d by dx of u into v करना हो u into v मतलब u हमारा first function v हमारा second function तो कैसे होता है u as it is derivative of v plus में v as it is derivative of u u by v की form में हो तो v मतलब denominator वाले का square v as it is derivative of u माइनस में u as it is derivative of v अब example समझो यहां पर एक मान लीजी आपको देदे d by dx of x into sin x इसका derivative करके दिखाओ तो यहां पर देखो इसको तो u मान लो इसको मान लो v u क्या है हमारा x v क्या है हमारा sin x तो इस form में करो इसको convert तो करना क्या है हमारा u as it is as it is मतलब x है हमारा as it is derivative of किसका होगा sin x का प्लस में v as it is मतलब sin x हमारा as it is रखा जाएगा और derivative किसका होगा हमारा x का तो d by dx of x इसको simplify कर लो x तो हमारा as it is रहना है sin x का differentiation अभी अभी बताया था मैंने plus sin x as it is और x का differentiation की सोगा हमारा 1 क्यों होता है x का differentiation 1 x की power क्या है यहां पर 1 और x की power कुछ भी दे रखी हो उसका differentiation का formula क्या होता है n x की power n minus 1 यह formula होता है हमारा यहां पर apply करके देखो 1 power आगे आएगी X की पावर 1-1 1-1 क्या हो गया? 0 X की पावर 0 मतलब 1 1 into 1, 1 आ गया तो ये आ गया हमारा differentiation Simple था अब अगर मान लीजिए ऐसे दे रखाओ D by DX of Sine X by X अब देखो U by V हो गया हमारा उपर निच्चे function आ गया इसका differentiation कैसे करेंगे निच्चे वाले function का square X square इस वाले function को रखो agitize D by DX of क्या होता है? उपर वाले function Sine X माइनस में फिर क्या होता है? उपर वाले function को agitize रखो D by DX of निच्चे वाला function समझ में आगी? ये वाला formula यूज कर लिया अब यहाँ पर क्या आ गया? आमारे पास X Sine X का differentiation Cos X माइनस में Sine X और X का differentiation 1 अपोन में X square ये आ गया आमारा differentiation This is the answer Simply समझ में आ गया होगा differentiation कंसेप्ट कुछ समझ में आया होगा 40-30% अगर इतना आ गया ना तो बे फिकर रहो बाकी काम मेरा है इतनी चीज समझ लो बस Last जो बसता है हमारा First Principle Derivative अब क्योस्चन के अंदर अगर आपको ये बोल दे कि Derivative करो with respect to First Principle तो आपको First Principle से करना है अगर First Principle नहीं दे रखा तो आप Direct Method से भी आपे Derivative कर सकते हो तो अब Last में सीख लेते हैं First Principle Derivative होता क्या है अब यहाँ पे हम देखेंगे First Principle Derivative कैसे Find Out किया जाता है कि कि किसी भी function का अगर Derivative करना है और First Principle से करना है तो कैसे करेंगे अब देखो हमारा अगर मान लिया DY by DXO तो मैंने बताया है उसको हम क्या लिख सकते हैं अगर मान लिया हमारे पास कोई function है Fx इसका derivative करना है तो इसको हम F-X भी लिख सकते हैं F-X का मतलब इसका derivative अब देखो First Principle Derivative निकालने का एक formula होता है हमारे पास कैसे F-X मतलब derivative of Fx इक्वल टू किसके होगा limit H stands to 0 H stands to 0 और यहाँ पर क्या होगा F of X plus H minus Fx upon में H यह formula होता है हमारा First Principle Derivative का इसका proof भी होता है अगर कहोगे तो मैं वीडियो बना दूँगा वैसे आपको यह remember वैसे भी रखना है इसके proof की कोई भी requirement नहीं है ना ही syllabus के अंदर है ठीक है अब इसका utilization किस तरीके से करते हैं वो ध्यान से सुन लो अगर मान लीजिए आपको कोई function दे दे Fx equal to x square या फिर y is equal to x square इसके derivative को पूछ ले direct method से हो आपने सीख लिया एक minute में बता दोगे dy by dx सर इसका होगा power अगे आ जाए कि 2x की power 2 minus 1 1 dy by dx इसका 2x हो जाएगा means f dash x जो होगा वो 2x आएगा अब अगर इसी question को बोल दे कि first principle से करके दिखाओ तो कैसे करेंगे देखो हमारे पास जो function दे रखा है fx equal to क्या दे रखा है x square अब इसके अंदर हमने क्या करनी है ये values put करनी है अगर मान लीजी है आपको मैं कहा दो f of 1 की value क्या होगी इसके अंदर तो x की जगे क्या put करोगे 1 put करोगे तो यहां पर क्या आ जाएगा 1 का square मतलब 1 आ गया अगर मान लीजी है मैं पूछलू कि f of 2 की value क्या होगी तो अप x की जंगे क्या put करोगे X plus H की value क्या होगी F of X plus H तो यहां पर जो value है वो यहां तो put करोगे मतलब क्या हो जाएगा X plus H का whole square हो गया ऐसे ही तो बोलोगे समझ में आई बात F of 1 निकालना तो X की जगह 1 put कर दिया F of 2 निकालना तो X की जगह 2 put कर दिया F of 3 निकालना तो 3 put कर दिया अब अगर F of X plus H निकालना तो X की जगह क्या put कर देंगे X plus H यह चीज समझानी थी बस कुछ भी नहीं है question हो गया देखो अब F dash X equal to limit H tends to 0 F of X plus H की value क्या हो जाएगी हमारी X plus H का whole square minus F X क्या दे रखा है हमें X square तो X square put कर दिया अब ओन में क्या आजाएगा H clear value put करनी आगए आपको बस और कुछ नहीं सीखना इसके अंदर यहीं चीज आनी चाहिए बस अब देखो इसको simplify करते है limit H tends to 0 इसको simplify करो X square plus H square plus 2XH A plus B का whole square open कर दिया minus में X square अब ओन में क्या है H clear कोई दिक्कत नहीं X square से X square cancel बचा क्या है यहाँ पे H square plus 2XH अब उपर से common क्या रहा है वो देख लो क्या आजाएगा यहाँ पे limit H tends to 0 means H की value 0 put करनी है उपर से common आगया हमारा H अंदर क्या उच गया H plus 2X अब ओन में क्या है H H से क्या cancel हो गया H बचा क्या हमारा H plus 2X अब H की value put कर दो H की value क्या है हमारी 0 तो 0 plus 2X is equal to क्या आगया हमारा 2X तो इस function का derivative कितना आया हमारा 2X हो तो simple भी जाता दो step में बट अगर उसने यह पूछ लिया कि sir first principle से करके दिखाओ तो ऐसे करना आपको तो आगया ना same answer 2X ही आया ना हमारा derivative और वैसे direct भी क्या आया था 2X यह उता हमारा first principle बाकी इसके question करेंगे वहां से आपके सारे doubt clear हो जाएंगे concept आपको clear हो गया होगा कुछ ने कुछ derivative के बारे में आपको 30-40% सीखने को मिल गया होगा बस इतना ही सीखना बाकी काम मेरा है मैं अपने आप अपके mind के अंदर set कर दूँ थेंक्यू students for watching this video ये वीडियो अगर अच्छे से समझ में आ गई है तो ठीक है अगर नहीं तो एक बार और और play करके देख लीजिए बाकी इस chapter के अंदर इससे अलग कुछ भी नहीं है मैंने class 12 तक का बता दिया है आपको ठीक है concept clear करना है रटा नहीं लगाना किसी चीज का भी कोई भी problem कहीं पे face होती है तो आम मुझे comment करके जरूर पूछ ले thank you students for watching this video thanks